हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, म्यूचुअल फंड में हमारे पैसे को किन कंपनियों में निवेश किया जाता है, वो कितने सेफ हैं, आज की वीडियो में हम इसी पे बात करने वाले हैं। और इसके लिए मैं अपने पोर्टफोलियो का यूज करूंगा। मैं पाँच साल से म्यूचुअल फंड में निवेश कर रहा हूं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। स्किप मत कीजिएगा, वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं kunwarjayantsingh आपके अपने चैनल Finance की Pathshala में आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा। साथ में मेरे मोटिवेशन के लिए इस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की पाठशाला। दोस्तों, पिछले वीडियो में आपने मेरा पोर्टफोलियो देखा था और वो म्यूचुअल फंड का था। मैं स्टॉक में भी निवेश करता हूँ। तो फिलहाल आपको दिखाता हूँ मैं यहाँ पर कि मेरे फंड कहाँ कहाँ निवेश हो रहे हैं। तो ये इन्वेस्टमेंट एनालिसिस है। और अभी देखिए, बहुत तरह के प्लान होते हैं म्यूचुअल फंड में, लेकिन मैं टैक्स सेविंग के लिहाज से अभी कर रहा हूँ, तो सारे फंड मेरे यहाँ पर टैक्स सेविंग वाले ही हैं। एक फंड है मेरा ब्लू चिप, तो इन्वेस्टमेंट बहुत छोटा सा है, सौ रुपये का, तो कुछ खास नहीं। और बहुत बार कि टेस्टिंग में हम लोग टेस्ट करते हैं ना कि चलिए इस प्लेटफॉर्म से लेके देखें, इससे देखें क्या होता है, कौन सा बेस्ट है मेरे लिए। तो देखिए यहाँ पर इन्वेस्टमेंट आप मेरा देखेंगे तो इन्वेस्टमेंट एनालिसिस कहता है कि मैं हंड्रेड परसेंट इक्विटी में हूँ। अब कैटेगरी देखते हैं इक्विटी में भी कौन-कौन से हैं मैंने लिए। यहाँ पर मैंने लार्ज कैप का चुनाव किया है, मिड कैप में बीस परसेंट है, स्मॉल कैप में तो मतलब सेफ्टी का ज़्यादा ख्याल रखा है मैंने, मतलब मैंने क्या, मेरी म्यूचुअल फंड AMC ने, जिनके माध्यम से मैं निवेश कर रहा हूँ। Fund split by capital gain, तो देखिए शॉर्ट टर्म में मुझे छिहत्तर और लॉन्ग टर्म में दो लाख पचपन हज़ार का यहाँ पर प्रॉफिट हुआ है। अब देखते हैं उन कंपनियों का जहाँ पे सेक्टर वाइज निवेश है। फाइनेंशियल में तैंतीस परसेंट का निवेश है, टेक्नोलॉजी ग्यारह दशमलव छः, ऑटोमोबाइल नौ दशमलव नौ और सर्विसेज में आठ दशमलव जीरो चार। हेल्थ केयर में भी मेरा निवेश है सात दशमलव आठ छः, consumer staples, energy, construction, capital goods. तो देख रहे हैं कितने वैरायटी हैं, मतलब एक सेक्टर में अगर कुछ उतार चढ़ाव आता है तो बहुत फ़र्क नहीं पड़ेगा। अब चलते हैं थोड़ा निवेश को देख लेते हैं। ICICI bank, HDFC, Infosys, HDFC finance corporation limited, Axis bank limited, Reliance, Honeywell automobile, Larsen Toubro, Tata consultancy, Bajaj. तो इनमें हमारे लगभग पैंतीस परसेंट के निवेश हैं, बाकी पैंसठ परसेंट और भी कंपनियों में। तो दोस्तों, अगर आप म्यूचुअल फंड में यही तो बात होती है, अगर आपने स्टॉक में निवेश किया होता तो आप किसी एक कंपनी में निवेश करते, दो में करते, तो एक में जो भी उतार चढ़ाव आता है उससे आपकी पूरी पोर्टफोलियो पे फर्क पड़ता है। म्यूचुअल फंड में हम देख रहे हैं कि हम सैकड़ों कंपनियों में निवेश कर रहे हैं। अगर एक दो कंपनी किसी कारण से बंद भी हो जाए तो मामूली सा हमारे पोर्टफोलियो में डिफरेंस आएगा। अब वो हम दूसरी कंपनियों से कवर भी कर लेंगे। म्यूचुअल फंड कंपनियों का निवेश, हम एक एक्सपर्ट को अपना पैसा देते हैं निवेश करने के लिए, ऐसे ही नहीं दे देते किसी को कि आप मेरा पैसा डाल दीजिए। तो वो देखते हैं कि किस कंपनी का भविष्य कितना है, पूरा वैल्यूएशन करते हैं, फंडामेंटल पे काम करते हैं, कोई ट्रेडिंग नहीं करते हैं। तो इसलिए हमारे फंड काफ़ी हद तक सुरक्षित हैं। Mutual fund is subject to market risk, तो इसलिए मैं ये नहीं कह सकता कि सब कुछ एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर है। अगर मार्केट में कोई पैसा जा रहा है तो उतार चढ़ाव आते हैं, लेकिन इतना कॉन्फिडेंट मैं हूँ कि शून्य तो नहीं होता है। फिलहाल आपने देखा यहाँ पर ये मेरे पोर्टफोलियो हैं। अगर मैं किसी एक म्यूचुअल फंड का दिखाऊं तो हो सकता है डिफरेंट हो। अब इसमें मेरे पास पाँच छः म्यूचुअल फंड हैं और वो सारे का यहाँ पर पूरा दिख रहा है। आई होप दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रही होगी और आप खुद जाके एनालिसिस कर सकते हैं, सर्च कर सकते हैं। आप गूगल पे, यूट्यूब पे कहीं भी म्यूचुअल फंड के बारे में डालेंगे तो आपको बहुत सारी जानकारियाँ मिलेंगी। अगर आप मुझसे किसी टॉपिक से वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और एक चीज़ ख्याल रखिएगा, जिन कंपनियों में मैं निवेश कर रहा हूँ वो कोई मॉडल आदर्श कंपनियाँ नहीं हैं कि आप भी उन्हीं में निवेश करें। आप अपने रिस्क के हिसाब से, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र के हिसाब की सलाह पर ही इसमें निवेश करें। मेरे जितने भी वीडियो हैं म्यूचुअल फंड से संबंधित, स्टॉक से संबंधित, तो वो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ से बनाए गए हैं। मैं किसी भी तरह के निवेश की सलाह आपको बिल्कुल नहीं देता हूं। निवेश आप अपने अपने विवेक पे, अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की सलाह पर ही करें। आई होप दोस्तों ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रही होगी। वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इन्फॉर्मेशन, नॉलेज और अपडेट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।